सत श्री अकाल दोस्तों और स्वागत है आपका फिर से एक नए नए वीडियो में। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि ऑफलाइन आईफोन ख़रीदने का क्या एक्सपीरियंस रहा। UNBOXING तो मैं करूंगा ही, उसके साथ साथ मैं ये भी बताऊंगा क्योंकि ऑफलाइन में मैंने नहीं ख़रीदा है इसको, क्योंकि ऑफलाइन में मेरे को लग रहा था कि इसको लेने से शायद नकली आ जाए या असली आ जाए, थोड़ा डाउट था। हालांकि मैंने रिव्यू चेक किया था बट बहुत लोगों का रिव्यू पॉजिटिव ही था। फिर भी फर्स्ट टाइम you know इतने सारे पैसे दे के लेना थोड़ा रिस्की हो जाता है। तो मैंने सोचा ऑफलाइन ख़रीदते हैं, क्योंकि मैं ज़्यादातर सामान ऑनलाइन ही मंगाता हूँ। तो इलेक्ट्रॉनिक्स के मामले में फ़र्स्ट टाइम मैंने सोचा चलो इसको ऑफलाइन लेता हूँ। बट गाइस ऑफलाइन मेरा एक्सपीरियंस थोड़ा थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा ही बेकार रहा। मैं बताता हूँ, आप रहो वीडियो के साथ बने हुए रहा अंत तक और वीडियो बिना स्किप करने करे हुए देखना, क्योंकि एंड तक मैं बहुत कुछ बताने वाला हूँ। अगर ऑफलाइन मार्केटिंग करते हो आईफोन की तो आपको क्या देखना चाहिए, नहीं देखना चाहिए, ठीक है, कैसे रियल और फेक में हम समटाइम ये भी होता है कि जो डी, डीलर होते हैं जो ऑथराइज नहीं होते वो लोग भी आपको नकली दे देते हैं। तो नकली लेते लेते मैं बाल बाल बचा हूँ मैं। चलो ठीक है, तो without wasting time just let's get start. पहले करता हूँ UNBOXING, ओके। पहले देखता हूँ, मैंने आप जैसे देख रहे होगे मैंने ब्लू कलर की आईफोन चूज़ किया था। बताऊँगा, सब बताऊँगा, प्राइस बताऊँगा इसकी, कौन सा आईफोन है ये भी बताऊँगा, बट पहले देखता हूँ इसका लुक। फर्स्ट इंप्रेशन तो नहीं है, it was not a first impression but yes it's awesome, ठीक है। आईफोन है तो यार अच्छा ही होगा। पहले इसको रख दो साइड में। एज यूजुअल जिसके पास आईफोन होगा उसको पता ही होगा, ये एक सिम इजेक्टर मिलता है, एक एप्पल का लोगो और एक ये, ठीक है। उसके साथ साथ ये मिलता है लाइटनिंग चार्जर के चार्जिंग केबल, ठीक है। इसको रखो साइड में और इसके साथ कुछ नहीं मिलता, <clears throat> ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की, ठीक है। तो if you can see, okay now here is the price. If you can see the price it was 69900, ठीक है। और इसका मेरा <clears throat> सीरियल नंबर एम से स्टार्ट होता है। तो ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये रिफर्बिश नहीं है। अगर रिफर्बिश होता तो एफ से होता, पी से होता, वाई से होता, फिर एम से नहीं होता, ठीक है। सेकेंडली इसका जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है वो सितंबर 2022 का, यानी कि करंट मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से निकला हुआ है। ये ऐसा नहीं है कि, हालांकि एक साल पुराना है मॉडल, अगर ये आईफोन ये iPhone 13 है फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, ठीक है, ये iPhone 13 है और ये 2021 में लॉन्च हुआ था। अभी 2022 में 14 लॉन्च हो रखा है और मार्केट में भी अवेलेबल है। अभी प्रो मैक्स भी शायद आ ही रखा है, तो इस उसकी भी UNBOXING करूँगा बहुत जल्दी। फर्स्ट इंप्रेशन अगर मेरे को मिलता है तो मैं ज़रूर करूँगा, बट पहले बात कर लेते हैं इसकी, ठीक है। तो ये है iPhone 13, ठीक है, और यहाँ पे इसके I am आई वगैरह सब दिया हुआ है। आ, इस बॉक्स में चार्जर नहीं आता है, आईफोन के किसी भी मॉडल के साथ एडेप्टर नहीं आता है। आ, ये लोग पता नहीं क्यों नहीं देते, बट नहीं देते हैं, एडाप्टर नहीं देते हैं। तो एडाप्टर के बिना ये मिलता है एक चार्जिंग केबल के साथ, बस और कुछ नहीं। एक सिम इजेक्टर मिल जाता है और लोगों को मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं आईफोन की, ठीक है। तो पहले इसको निकालो, ठीक है। This is how it's look. इसको ऑन कर लेता हूँ, एप्पल का लोगो। मैं बताऊंगा कि मैं कैसे बचा और ऑफलाइन में ही नकली मिलते मिलते। अब देखो, पहला फ़र्क जो है, देखो रिफर्बिश का तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, उसको तो आपको अंदर से चेक करना पड़ेगा। ये हो गया ऑन, ठीक है। पहले बात कर लेता हूँ कि ओरिजिनल और फेक में क्या डिफरेंसेस होते हैं। देखो, जो रिफर्बिश होते हैं ना, उसका डिफरेंस ये होता है कि ऊपर से सब सेम रहेगा, सब ओरिजिनल रहेगा, जो भी रहेगा चेंज अंदर से रहेगा। अब जैसे डिस्प्ले हो गया, इसका बैटरी हो गया, ठीक है, इसके अंदर के कुछ पार्ट्स हो गए, ठीक है। तो <clears throat> एक्चुअली मैंने इसको सेट किया हुआ है, ठीक है। तो मैं एक बार इसको अनलॉक कर लेता हूँ। ओके, तो ये हो गया ऑन। अब इसको मैंने पहले अच्छी तरीके से डायग्नोस किया। मैं एक्चुअली मैंने ख़रीदा था अनऑथराइज्ड एप्पल के शोरूम से। अब मैं बताऊंगा कहाँ से लेना चाहिए, ठीक है। अनऑथराइज से कभी मत लेना, क्योंकि लेने के बाद पछताओगे, ठीक है। अब मैं बताता हूँ कैसे, ठीक है। मैंने जब ये लिया तो इसमें थोड़े से ना स्क्रैचेस वगैरह लगे हुए थे। If you can see, यहाँ पे एक माइनर सा डॉट है, ठीक है। ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, ठीक है। और एक साइड नीचे में भी है। लेने के बाद मेरे को पता चला, ठीक है। मैंने तुरंत ही उस सेलर को कॉल भी किया था कि भाई आपका प्रोडक्ट डैमेज है। एक तो रात के टाइम था, काफ़ी रात हो गया था, तो मैंने सही से चेक भी नहीं किया वहाँ पे। तो उस बंदे ने खोला, देखा मैंने कलर ठीक है, मैं लेके आ गया, ठीक है। बट घर में जब सही से चेक कर रहा हूँ तो मैं बोला अरे ये फिर ग्लास पैनल में भी थोड़े से कहीं एक दाग लगे हुए हैं। If you can see, पता नहीं इसमें दिखेगा कि नहीं दिखेगा, पर हल्का सा एक दाग लगा हुआ है। खैर, मैंने रिप्लेसमेंट के लिए बोला तो काफ़ी झगड़ा हो गया, बोला रिप्लेस ही नहीं करेगा। फिर मैंने एप्पल सेंटर में बात किया तो उन्होंने बोला कि अगर ऑथराइज सेंटर से लेते तो रिप्लेस हो जाता। मैं सर्विस सेंटर में भी गया इसको लेके, मैंने तब तक एक्टिव नहीं किया था इसको, क्योंकि मेरे को डर लग रहा था कि पता नहीं ओरिजिनल है कि फ़ेक है। हाँ, वहाँ पे गया, डायग्नोस किया उस बंदी ने सर्विस सेंटर के अंदर। उसके बाद उसने कुछ वाईफाई पे अपने बहुत सारे सिस्टम्स में रन किए कुछ डायग्नोसिस, उसका बोला कि नहीं सब कुछ नॉर्मल, सब ठीक है, ओरिजिनल है, ठीक है।
अब उसने तो ये तो बोल दिया कि ओरिजिनल है, फिर भी मन में डाउट हो रहा था कि चलो मैं खुद से भी एक बार चेक कर लूँ। तो खुद से चेक करने के लिए बहुत सारे टूल्स एंड टेक्निक्स हैं, पर पहला तो है कि मैं आपको बता ही देता हूँ। पहले आप सेटिंग में जाना, ठीक है। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है जनरल में, ठीक है। जनरल में जाओगे और जाना है अबाउट में, ठीक है। अबाउट में जाने के साथ साथ देखना यहाँ पे आपका सारा इन्फॉर्मेशन आ जाएगा, ठीक है। अभी 16.1 है आईओएस वर्जन, अभी तुरंत अपडेट हुआ है, ठीक है। हालांकि इसमें जो चिप लगा हुआ है वो 15.5.1 का है, मतलब कि एकदम लेटेस्ट वाला चिप लगा हुआ है सबसे, जिसका कैपेसिटी बहुत हाई है। 12 के मुकाबले 13 और 13 प्रो मैक्स और 14, sorry not 14, 13 pro max and 14 में शायद, हाँ, ये सब में सेम ही टाइप का चिप लगा हुआ है, ठीक है, ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है। कैमरा देखा जाए तो कैमरा आगे पीछे सब 12 मेगापिक्सल ही है, ठीक है। आप जैसे कि देख सकते हो डायगोनल कैमरा है, ठीक है, एक अल्ट्रा वाइड है, एक दूसरा वाला है, तो ये दोनों का दोनों 12 मेगापिक्सल का ही है, ठीक है। आगे में जो है वो भी 12 मेगापिक्सल का है। खैर बात कर लेते हैं इसकी ओरिजिनलिटी एंड कैसे चेक करेंगे। पहले तो चेक कर लेंगे कि मॉडल नंबर क्या है। तो अगर मॉडल नंबर एम से स्टार्ट नहीं होगा, किसी और चीज़ से स्टार्ट होता है तो रिफर्बिश्ड है, ठीक है, इसके साथ छेड़छाड़ हुआ है, ठीक है। दूसरा, अगर मॉडल नंबर और सीरियल नंबर आपके जो डब्बे में मॉडल नंबर और सीरियल नंबर है अगर वो मैच नहीं कर रहे हैं तो हो सकता है कि डब्बा करेक्ट दे दिया हो पर माल गलत दे दिया हो, ठीक है। अब मैं दिखाता हूँ कहाँ चेक करना है इसको। इसको चेक करना है, जैसे कि ये मेरा ये मॉडल नंबर है और ये सीरियल नंबर है, मैंने बढ़िया से देख लिया। अब मैं जाऊँगा इसके ऊपर, ठीक है। अब यहाँ पे अब सही से देखना, ठीक है। देखो एस के यू लिखा हुआ है ना, M L P K three H N slash A, M L P K three H N slash A, ठीक है। ये जो मॉडल नंबर है मैच कर गया, ठीक है। अब मैं सीरियल नंबर देखूँगा कहाँ है सीरियल नंबर, ये रहा सीरियल नंबर यहाँ पे, ठीक है, P P two four P, ठीक है, सीरियल नंबर है। अब यहाँ से मैं मैच करूँगा P P two four P one seven C P G और वन सेवन सी पी जी, ठीक है, सेम है, ठीक है। दूसरा चीज़ हो गया। अब मैं इसका I M E I number भी मैं एक बार चेक कर लूँगा कि ये सही है या गलत है। तो I M E I number थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहीं मिल जाएगा I M E I one and I M E I two, ठीक है। दोनों को मैच कर लेंगे, तो मैंने मैच कर रखा है, आ, मैं रीड आउट नहीं कर रहा हूँ, तो ये दोनों सेम है, ठीक है। एक तो यहाँ से पता चल जाना है, ठीक है, कि ये ओरिजिनल है। अब इसके बाद भी अगर डाउट है कि नहीं कैसे और पता चलेगा, तो वो आपको लैपटॉप या मैकबुक या किसी भी डेस्कटॉप में आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। उसका मैं डिटेल वीडियो नेक्स्ट में बता दूंगा, उसमें आप वहाँ पे डायग्नोसिस कर सकते हो, ठीक है। एक तो ये हो गया।
दूसरा दो मैंने बता दिया, ठीक है। और दूसरा वाला जो मैंने बताया उसका मैंने डिटेल वीडियो मैं आपको दूंगा, ठीक है। ये मतलब दिखाना पड़ेगा मेरे को अभी ये लैपटॉप में करके, तो इसके इससे क्या होगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो मैं इसको शॉर्ट में रखता हूँ, ठीक है। और UNBOXING के साथ ही मैं ये सब कुछ बता दे रहा हूँ, क्योंकि आपको दस बार दस वीडियो नहीं देखना पड़ेगा, ठीक है। इसमें क्योंकि एप्पल का मतलब जैसे कि भाई झूठ नहीं बोलूँगा, ये मेरा फर्स्ट टाइम मैंने एप्पल लिया है, ठीक है। तो फर्स्ट टाइम अगर यूज़र हो तो बहुत डाउट होता है मन में कि भाई कहाँ से ले, कहाँ से नहीं ले, ओरिजिनल कहाँ से मिलेगा, डुप्लीकेट कहाँ से मिलेगा। ऐसे तो मतलब पहले तो समझ ही नहीं आता है कि डुप्लीकेट भी मिलता है क्या। तो जब मैं लेने गया I was really shocked कि यस डुप्लीकेट भी मार्केट में अवेलेबल है। हम्म। तो वो बड़ा मतलब you know घबराने वाला होता है। और ऊपर से क्या है, ऑन कैश ले रहे हो, ठीक है, तो और भी धक्का वाली बात है कि यार अगर आपने अभी इसकी जो कीमत है लगभग सत्तर हज़ार, अगर आप सत्तर हज़ार दे के डुप्लीकेट ले रहे हो तो इसकी तो ठीक है क्लेम की प्रोसेस है, हम कंज्यूमर कोर्ट का केस कर सकते हैं, कंपनसेशन ले सकते हैं अगर आपने डीलर के साथ लिया है, भले वो ऑथराइज्ड नहीं है एप्पल के साथ, बट उसका अगर डीलरशिप ऑथराइज्ड है, मतलब कोई भी बेच रहा है, कोई भी फ़ोन बेच रहा है, यानी कि वो रजिस्टर्ड है, अगर उसके पास जीएसटी है तो वो रजिस्टर्ड है गवर्नमेंट के अंदर, तो हम उसके साथ उसका तो हम बैंड बजा सकते हैं। तो अगले ने मेरे को जीएसटी वगैरह बिल दे रखा था, तो इसलिए मेरे को उतना टेंशन नहीं था कि अगर गलत भी निकला तो उसको तो मैं छोड़ना नहीं है, उसको तो मैं ले डूबूंगा। बट इत्तेफाक से सब सही निकल गया। बट यहाँ पे मेरे को एक एक्सपीरियंस ये मिला कि अनऑथराइज्ड से मत लेना, ठीक है, क्योंकि अनऑथराइज से लेने के बाद ना बहुत प्रेशर आ जाता है कि you know रात का नींद उड़ जाता है कि पता नहीं सही है कि गलत है। And if you don't know about anything about iPhone, आप फर्स्ट यूजर हो तो भाई दो रुपया ज़्यादा लग जाए, डिस्काउंट के चक्कर में मत जाना, ऑथराइज सर्विस, ऑथराइज जो एप्पल का जो सेलर है उसी से लेना, ठीक है। हर जगह मतलब हर सिटीज़ में, छोटे सिटीज़ में, बड़े सिटीज़ में हर जगह अवेलेबल है। कहीं एक दो दुकानें, कहीं भर भर के दुकानें, कोलकाता, दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद, भर भर के वहाँ पे दुकानें हैं। अगर जो लोग ने ऑथराइज ले रखा है, ऑथेंटिकेशन ले रखा है कि डीलरशिप है या फिर भी ऑथराइज्ड है, वहाँ से ले सकते हो, ले लेना, ठीक है। लेकिन लेने समय दो चीज़ का हमेशा ध्यान रखना, जीएसटी बिल होना चाहिए पहली बात तो ये। अगर आप कैश में दे रहे हो पैसे तो कैश मत देना, फर्स्ट ऑफ ऑल कैश देना ही मत, ठीक है। आप बैंकिंग ट्रांजेक्शन करना, मैंने बैंकिंग ही ट्रांजेक्शन किया था, तो दूसरी अच्छी बात यह थी कि मैंने बैंकिंग ट्रांजेक्शन किया था तो I have a proof कि मैंने बैंकिंग ट्रांजेक्शन किया है। और जब बैंकिंग ट्रांजेक्शन करोगे तो जब आप उसको बोले आप क्यू आर कोड स्कैन कर लो या आप यू पी I T से कुछ भी कर लो, तो उसका दुकान का नाम या उस बंदे का नाम आएगा, तो वहाँ से वो समझ में आ जाएगा कि हाँ जो बंदा सेलर है वो वहीं का है कि कहीं और का है, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है दुकान किसी और का, सेलर कहीं और से आ गया होगा, होता है, सेटअप होता है, आप नहीं समझ पाओगे, स्कैम बहुत टाइप से होते हैं, ठीक है।
कैश में कभी मत लेना आईफोन, मैं यही रिकमेंड करूँगा। जब भी लेना तो आप बैंकिंग ट्रांजेक्शन करना, डायरेक्ट कैश मत देना। कैश में लो मतलब इन हैंड कैश मत देना, ऑलवेज पे बाई बैंक, ठीक है। वो चाहे आप गूगल पे कर लो, U P I I D कर लो या बैंक ट्रांसफ़र मार दो, लेकिन बैंकिंग रखना चाहिए ट्रांजेक्शन। वो क्या होगा कि अगर कुछ गलत होता है तो फ्यूचर में काम आएगा वो चीज़, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरा, जीएसटी बिल जरूर ले लेना, जीएसटी होना ही चाहिए, ठीक है। अब क्या है कि जो लोग जीएसटी यूज़र होते हैं, अगर आपको है कि जैसे मेरे केस में क्या हुआ, मेरे को डाउट था, मैंने उसका जीएसटी you number डाल के गूगल पे सर्च किया कि वो ऑथराइज्ड है कि नहीं है, तो मैंने देखा हाँ उसका जीएसटी एक्टिव है और वो ऑथराइज्ड है, ठीक है। और जिस नाम से मैंने बैंकिंग ट्रांजेक्शन किया था वही नाम वहाँ पे भी शो कर रहा था, तो ठीक है, मेरे को लगा हाँ चलो ये मतलब डीलर मतलब उतना भी फेक नहीं है, अगर फेक माल बेचेगा तो अच्छे से इसका बैंड बच जाएगा। तो फेक तो नहीं बेचा था, बट ये डैमेज तो दे दिया था, रिप्लेस नहीं हुआ इसका, ठीक है। थोड़ी माइनर डैमेज है, बट फिर भी इतने पैसे दो के लोगे और एक दाग लग जाएगा तब भी कितना गलत है ना। तो खैर अब इसी को लेके चलना पड़ेगा, ठीक है। बट आने वाले टाइम में फोर्टीन फिफ्टीन जो भी आएगा उसको मैं सही से देख के लेने वाला हूँ, आप लोग भी सही से देख के लेना। लेने के टाइम में हड़बड़ाना नहीं है, अच्छे से चेक कर लेना स्टोर में बैठ के, ये नहीं कि घर जाके चेक करना ना, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। स्टोर में बैठ के बढ़िया से चेक कर लेना, क्योंकि भाई पैसा दे के ले रहे हो, फ्री में कुछ नहीं है वहाँ पे, ठीक है। अगर इतना, अगर दो रुपया दो, दस रुपया दो, पैसा तो दे रहे हो ना, तो पैसा दे के जब लेना ही है तो भाई बढ़िया से चेक करके लेंगे ना, ठीक है। अब मैंने इस रात के चक्कर में मैंने सही से चेक नहीं किया और ये आ गया। खैर एक्सटर्नल उतना भी मतलब नहीं ख़राब है, सब सही है, बट ये छोटा सा दाग को लेके थोड़ा सा मेरे को बुरा लग गया कि अरे यार चलो कोई नहीं, अब क्या ही कर सकते हैं। खैर तो ये हो गई इसकी बात, ठीक है। अगर बात करें इसकी टच की, तो टच तो काफ़ी स्मूथ है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के स्पीड में देता ही है, ठीक है। बाकी स्पेसिफिकेशंस वगैरह तो मैं आपको दे दूँगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहाँ पे आप चेक कर लेना। और बेसिकली ये वीडियो को UNBOXING का था ही, ये वीडियो बनाने का मकसद यही था कि बहुत लोग को ऑफलाइन और ऑनलाइन में रहता है कि ऑफलाइन से नहीं आना है तो ऑनलाइन ले लेते हैं, वहाँ से कहीं मेरे को रियल मिल जाएगा, अच्छा मिलेगा। बट यहाँ पे यही प्रॉब्लम है। इसी चीज़ को सॉल्व करने के लिए मैं वीडियो खासकर बना रहा हूँ, क्योंकि यूट्यूब पे ऑलरेडी अवेलेबल है अनबॉक्सिंग्स वगैरह, क्या है नहीं है आप देख सकते हो वहाँ पे। बहुत लोग ने बना के रखा है, लेकिन सही से डिटेल नहीं दिया है ऑफलाइन के बारे में। मैं आपको सही डिटेल दे रहा हूँ। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है, अगर कहीं भी किसी प्रॉब्लम फंसे हुए हो, ठीक है, फेक आ गया है, ऑनलाइन आ गया है, ऑफलाइन आ गया है, कैसे इस चीज़ से बाहर निकलना है, ठीक है, आपको कुछ नहीं पता उस बंदे के बारे में, उस दुकान के बारे में, सेलर के बारे में, आपने ऑनलाइन ले लिया, ठीक है, कैसे क्लेम करें, कैसे उसको मतलब उसको पकड़े या उस पर केस करें, ठीक है। तो ये सब चीज़ के बारे में भी आप मेरे से कमेंट में पूछ सकते हो, मैं आपको यहाँ पे हेल्प कर दूंगा, ठीक है। क्योंकि जब मुझे ये मिला था I was not worried about it कि कैसे इसको क्लेम करना है, क्या करना है, because मैं इस चीज़ से डील करते रहता हूँ, ठीक है। तो आ, मैंने और भी एक बात बताऊंगा कि अभी रिसेंटली मैंने अभी डेढ़ लाख की फ्रिज को परचेस किया था, तो वहाँ पे भी कुछ गलत हो गया था, तो मैंने वहाँ पे रिप्लेसमेंट डाल दिया था। तो with in a week replace करके दिए थे उन्होंने। तो अगर आपको सही तरीका नहीं पता तो आप बेवकूफ़ बन जाओगे, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये, आपको लोग बेवकूफ़ बना देंगे, ठीक है। खैर आईफोन के केस में ये मेरा पहला था, तो मैं थोड़ा you know बेवकूफ़ बन गया या यहाँ पे, क्योंकि मैं ऑथराइज डीलर से नहीं लिया और मैंने सही से चेक भी नहीं किया। अब मैं इसकी ORIGINALITY, मतलब कि इसके अंदर की जो पार्ट पुर्जे हैं, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि ये ओरिजिनल है कि नहीं है, ठीक है, और एकदम विस्तार से बताऊंगा, बढ़िया देख लेना। और बाकी तो सब ठीक है, ठीक है, अब तो चेक करने के बाद ही पता चलेगा। हम्म, और इसके साथ साथ जो एडेप्टर है, अब मेरे को एडेप्टर का भी केस बहुत पता चला है कि एडेप्टर भी नकली आता है, फर्स्ट कॉपी आता है। हाँ, और एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, अब जैसे कि आईफोन ओरिजिनल हो गया, आपने आईफोन ले लिया, आप इसकी टेम्पर्ड ग्लास के लिए सोचोगे, आप इसकी बैक कवर के लिए सोचोगे, ठीक है ना। तो if you think कि कहीं और से ले लूँ जाके, ठीक है, या सस्ता में कुछ ले लूँ, तो देखो अगर आपके पास बजट नहीं है तो जा सकते हो, बारह सौ पंद्रह सौ में आ जाता है डुप्लीकेट टाइप, हाँ। बट उस केसिंग में क्या होता है ना कि ये बैक में जो है ना शीशे में बहुत सारे दाग लग जाते हैं, आ, अंदर में, जैसे चित्ती वगैरह नहीं मार देता वैसे हो जाएगा। टेम्पर्ड ग्लास अगर अच्छे नहीं लगाओगे तो ग्लास के अंदर भी स्क्रैचेस लग जाते हैं, you know, जब निकालोगे डालोगे बार बार आपको चेंज करना पड़ेगा। तो अगर महंगा इतना फ़ोन ले लिया है भाई, दो पैसे और लगेंगे, no need to worry about it, थोड़ा दिन वेट कर लो, ठीक है, थोड़े पैसे जुगाड़ कर लो और ओरिजिनल ही लगाओ, ठीक है। आ, अगर ऑनलाइन ले रहे हो तो मैं सजेस्ट करूँगा इसके प्रोडक्ट ऑनलाइन मत लेना, ठीक है। टेम्पर्ड ग्लास हो गया या आपका बैक कवर हो गया, अगर ले रहे हो तो बड़े से रिसर्च कर लेना, रिव्यू को पढ़ लेना, बट फिर भी मैं रिकमेंड करूँगा ऑनलाइन मत ही लेना, ठीक है, because it's not Android phone, it's iPhone, ठीक है। तो आईफोन में थोड़ा टेंशन रहता है कि अगर इतना महंगा फ़ोन अगर बहुत जल्दी ख़राब हो जाए तो इसकी आपको जो रिपेयरिंग, अगर वारंटी वारंटी में तो अभी एक साल है तो कोई टेंशन नहीं है, हाँ। लेकिन अगर वारंटी में अगर जिसका अगर वारंटी नहीं है, ख़त्म हो रखा है, एंड तब तो भाई इसको रिपेयर कराने में ही पंद्रह बीस हज़ार लग जाएगा, ठीक है, किसी भी टाइप से अगर रिपेयर कराओ तो। अगर छोटा मोटा टचअप भी कराते हो तो उसमें चार पाँच हज़ार खर्चे, तो उससे बेटर है कि वन टाइम इन्वेस्टमेंट होगा। बैक कवर पाँच हज़ार के आ जाते हैं, टेम्पर्ड ग्लास दो हज़ार के आ जाते हैं, सात हज़ार और एडिशनल खर्चा जोड़ लो। अडेप्टर आपके उन्नीस सौ के हैं, डिस्काउंट अगर मिल रहा है तो सोलह सत्रह सौ में भी आ जाते हैं, पर ऑथराइज सेंटर से ही लेना, क्योंकि वहाँ पे जब लोगे तो आपको ओरिजिनल प्रोडक्ट ही मिलेगा, डुप्लीकेट नहीं मिलेगा।
बैक कवर, दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अगर ऑथराइज सेंटर में जाते हो तो पहले पूछो ये क्या एप्पल ने मैन्युफैक्चर किया, क्योंकि जैसे कि मैं स्टोर पे जब गया था ये सब होने के बाद, जब मैं ऑथराइज सेंटर में गया था तो मैंने पूछा उन लोगों से, तो उनके पास दो टाइप की केसिंग है, ठीक है। एक उनके लिए है जो लोग तो आईफोन ले तो लेते हैं पर उनको डुप्लीकेट केस चाहिए, तो उनको अलग से पहले दिखाया जाता है, लेकिन ओरिजिनल केसिंग का ही रेट होता है फाइव थाउजेंड, ठीक है, four thousand five hundred, four thousand ऐसे करके होगा। ऐसे क्यों होता है? क्योंकि ये डायरेक्ट कैलिफोर्निया से डिलीवर्ड होता है, तो shipment charge thirteen fourteen dollar लग जाता है, और वहाँ के जो चार्जेस होते हैं thirty nine to forty nine dollar होते हैं एक बैक केसेस के। तो अगर आप इसको कन्वर्ट करोगे टोटल कॉस्टिंग को इंडियन रुपीज़ में, तो it will cost about four to five thousand, ठीक है। तो इट्स नॉर्मल, आप ओरिजिनल लगाना, मैं तो ओरिजिनल लगाने वाला हूँ, ठीक है। आ, आपका जो भी टेम्पर्ड ग्लास है आप उसको भी ओरिजिनल लगाना, ठीक है। ओरिजिनल इन द केस, देखो एप्पल तो नहीं बनाता टेम्पर्ड ग्लास, बट अगर एप्पल के शोरूम से लोगे तो वेरीफाइड बाई एप्पल कंपनी होता है वो, अब उसका जो भी क्वालिटी है, टफनेस, वो चेक करता है, एप्पल खुद चेक करता है, क्योंकि अगर वो नहीं चेक करेगा तो अगर ख़राब लगा दिया तो अगर कुछ होता है गड़बड़ तो वो वो समझेगा, ठीक है। तो यहाँ से ये एक फ़ायदा मिल जाएगा, ठीक है। अगर बाकी लोकल शॉप से लगाते हो तो I can't give you any kind of guarantee, क्योंकि उसका तो कोई गारंटी नहीं हो, तो बोल देंगे उनको तो बेचना है, बोल देंगे हाँ भाई ले लो ले लो, अच्छा चीज़ है, ठीक है। तो उस चक्कर में मत जाना, पहली बात, ठीक है। तो सब कुछ ओरिजिनल लगाना, ठीक है। और बात रहेगी अगर इसकी डिज़ाइन की, तो इसको बोलना ही क्या है यार, मतलब कमाल की इसकी डिज़ाइन है, हाथ में लेने में इतना मतलब सही फील होता है, बहुत अच्छा फील होता है, ठीक है। बैक का कवर का लोगो एकदम सही है, ठीक है। कैमरा वगैरह भी सही है, डायगोनल कैमरा है, बहुत सही लग रहा है। और ये iPhone 13 है, और मैंने थर्टीन ही क्यों लिया, मैं थर्टीन प्रो मैक्स या फोर्टीन क्यों नहीं लिया, तो पहली बात फोर्टीन की बजट नहीं थी मेरे पास। <laughs> ओके, थर्टीन और थर्टीन प्रो में मैं कंफ्यूज था, फिर मैंने अच्छे से कंपेयर किया। आप कैसे कंपेयर करोगे इसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कैसे कंपेयर करोगे, ठीक है। ऑलरेडी वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, तो इसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कंपेयर कैसे करना पड़ेगा, आप ओरिजिनलिटी कैसे चेक करोगे, ठीक है। तो ये सब के बारे में कैसे, वारंटी कैसे चेक करोगे, वारंटी है कि नहीं है, ठीक है। तो ये सब के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। लेकिन हाँ, और एक इम्पोर्टेंट बात, जैसे कि मैं एक बार के लिए मैं बहुत डर गया था, ठीक है। आ, ऐसा हुआ ये था कि मुझे इसकी वारंटी चेक करनी थी, तो मैंने ना बिना एक्टिवेट किए इसको वारंटी चेक किया मैंने, तो वहाँ पे लिख रहा है साइट पे कि ये फ़ोन रजिस्टर्ड नहीं है, इसकी कोई वारंटी नहीं है। तो मैं डर गया यार कहीं फेक तो नहीं है।
पर आज सर्विस सेंटर में गया तो उन्होंने बोला जब तक एक्टिवेट नहीं करोगे वारंटी एक्टिवेट नहीं होगा, ठीक है। तो वारंटी चेक करने के लिए पहले आपको फ़ोन एक्टिवेट करना पड़ेगा। Phone activate in the sense कि आपको ऑन करना पड़ेगा, वाईफाई से कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद जो भी इसके पॉपअप डायलॉग बॉक्स में बोलेंगे आपको उसके हिसाब से चलना है, फॉलो करना है, और कम्प्लीटली ऑन करने के बाद ये एक्टिवेट हो जाएगा। वारंटी चेक करने के लिए आप सेटिंग में जा सकते हो। सेटिंग में जाके आप जनरल में जाके यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, ठीक है, कि आपका क्या वारंटी नहीं है। देखो यहाँ पे आ गया है limited warranty twenty four ten twenty twenty three, if you can see. कहाँ कैसे जाना है, देखो पहले जाना है सेटिंग, जनरल, अबाउट, और लिमिटेड वारंटी यहाँ पे शो कर रहा है। एक्सपायरीज twenty four ten twenty twenty three, ठीक है। तो ये हो गया, लिमिटेड वारंटी है, हार्डवेयर कवरेज लिख रहा है, चार्ट एंड फ़ोन सपोर्ट भी है, कवर्ड, ठीक है। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो कि आपका वारंटी है कि नहीं। तो अगर फेक रहेगा या फर्निश्ड रहेगा तो उसमें आपका चेक नहीं होगा, ठीक है, उसमें आपको नहीं बताएगा वारंटी। तो बस इस वीडियो में इतना ही, और वीडियो को, वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप प्लीज़ मेरे से पूछो, इनबॉक्स के अंदर, कमेंट सेक्शन के अंदर, या मेरे Facebook पेज पे, तो मैं हर जगह आपको रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम में हो तो don't worry, I am here to help you, ठीक है। चलो दोस्तों, मिलते हैं दूसरे वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो भी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो डोंट मिस दैट वीडियो. और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करो और शेयर करो। Thank you very much guys for watching this.